दोस्तों नमस्कार। महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री anil deshmukh को लेकर दोस्तों इस वक्त एक बहुत ही बड़ी और चौंकाने वाली खबर निकलकर सामने आ रही है। दरअसल तमाम मराठी मीडिया हाउसेस की तरफ से यह रिपोर्ट किया जा रहा है कि anil deshmukh के मामले में, एक्सटॉर्शन के मामले में CBI ने एक प्राथमिकी दर्ज की है और CBI ने यह दावा किया है कि मनी लॉन्ड्रिंग के केस में और Money Extortion के केस में anil deshmukh के खिलाफ में उन्हें कोई भी सबूत नहीं मिले हैं। यानी कि anil deshmukh को एक तरीके से clean chit दी जा रही है। यह दावा मराठी मीडिया हाउसेज में किए जा रहे हैं। टीवी नाइन मराठी से लेकर के महाराष्ट्र टाइम्स मराठी की रिपोर्ट्स में यह दावा किया जा रहा है कि anil deshmukh को clean chit एक तरीके से दी जा रही है। CBI ने जो प्राथमिकी दरअसल दर्ज की है उसमें CBI ने कहा है कि मनी लॉन्ड्रिंग और Money Extortion के मामले में anil deshmukh के खिलाफ में जो है उन्हें कोई भी सबूत नहीं मिले हैं। दोस्तों CBI की तरफ से जो प्राथमिकी दर्ज की गई ये वाकई में बहुत ही ज्यादा चौंकाने वाली है, क्योंकि आपको पता होगा कि ईडी के सामने सचिन वाजे ने पूछताछ के दौरान ये कहा था कि वो तमाम मुंबई के पब और बार से पैसे लेकर आता था और वो सचिन वाजे के दर, जो सचिन वाजे ने कहा था कि anil deshmukh के कहने पर वो दरअसल वसूली का रैकेट चला रहा था, सही जगह पर पैसे पहुंचा रहा था। तो अचानक से CBI की जो स्पेशल टीम है उनकी तरफ से प्राथमिकी में इतना बड़ा दावा कैसे कर दिया गया कि Money Extortion के मामले में anil deshmukh के खिलाफ में कोई भी सबूत नहीं मिले हैं। हालांकि अभी इस रिपोर्ट को हिंदी और इंग्लिश मीडिया हाउसेज की तरफ से रिपोर्ट नहीं किया गया, लेकिन मराठी न्यूज़ चैनल्स, मराठी जो वेबसाइट्स हैं वो ये दावा कर रही हैं कि CBI ने सीधे तौर पर यह कह दिया है कि anil deshmukh के मामले में उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर और Money Extortion को लेकर कोई भी उनके खिलाफ में सबूत नहीं मिले हैं। थोड़ा सा हमें और इंतजार करना होगा इस रिपोर्ट पर क्लैरिटी के लिए। जैसे ही कोई नया अपडेट निकलकर सामने आएगा मैं तुरंत आपके बीच में लेकर हाजिर हूंगा। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।